हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों, पेंशनर्स और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आज तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों और पूर्व सैनिकों के लिए सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों, जो पेंशनर्स का जो स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है और कुछ पेंशनर्स को जो एडिशनल पेंशन मिलती थी, उस पर दोस्तों पिछले एक दो महीने से रोक लगी हुई है। कुछ पेंशनर्स की पेंशन रोक दी गई है और साथ ही साथ दोस्तों एडिशनल पेंशन पे जो पैंसठ साल से है उसके ऊपर क्या अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे दोस्तों पूर्व सैनिकों के जो बच्चों हैं उनके लिए दोस्तों अभी नब्बे हज़ार से लेकर जो है एक लाख पाँच हज़ार तक का आपको जो छूट मिलने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। और हम बात करेंगे दोस्तों महँगाई भत्ते को लेकर इम्पॉर्टेंट अपडेट है। महँगाई भत्ते को लेकर अभी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन बना हुआ है। महँगाई भत्ते में अभी क्या होने वाला है, ए आई सी पिन के आंकड़े अभी तक नहीं आए हैं दोस्तों, तो अब महँगाई भत्ता पर क्या होगा। स्पर्श की तरफ से अभी दोस्तों तीन महीने का जो है डी आर अभी भी जो है रुका हुआ है। बारह मार्च का ऑर्डर आया था जहाँ पे बारह मार्च में क्लियर कर दिया गया था कि पूर्व सैनिकों को जो है डी ए डी आर का जो है जो भुगतान कर दिया जाएगा, लेकिन मार्च में भी आपका 46% भुगतान हुआ। तो बात करते हैं दोस्तों आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। <clears throat> दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, स्पर्श जो नया सिस्टम शुरू हुआ है उसमें दोस्तों बहुत सारे अभी भी इश्यूज आ रहे हैं, जहाँ पे दोस्तों जिन लोगों ने नवंबर में लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं कराया था, कई लोगों का जो है पेंशन रोक दी गई है। और साथ ही साथ दोस्तों स्पर्श ने एक नया ऑर्डर जारी किया है जहाँ पे उन्होंने लाइफ सर्टिफिकेट को जमा कराने के लिए अब जून तक का टाइम दे दिया गया है। तो जब इन्होंने जून तक का टाइम दिया दोस्तों, तो अल्टीमेटली जिन लोगों की पेंशन रुकी थी या रोकी गई थी, जिन्होंने नवंबर में लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं किया था, उनको दोस्तों ऑटोमेटिकली उनका जो है पेंशन जो है चालू कर देना चाहिए था और उनको जो है लेटर के माध्यम से सूचित करना चाहिए कि अब जो है जून तक जो है इसका डेट एक्सटेंड हो गया। दोस्तों एग्जैक्ट रीज़न नहीं पता, लेकिन ये है कि कई लोगों की पेंशन रुकी हुई है और इसलिए दोस्तों जिन लोगों की पेंशन रुकी हुई है वो स्पर्श में कंफर्म कर सकते हैं कि उनकी पेंशन लाइफ सर्टिफिकेट ना देने की वजह से रोकी गई है, क्योंकि ऑलरेडी दोस्तों लाइफ सर्टिफिकेट का टाइम जो है जून तक बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर दूसरी बात करें दोस्तों, पर्सनल डेटा वेरिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है स्पर्श में।
और स्पर्श ने खुद इस डिस्क्लेमर में कह रखा है कि आप अपने डेटा के खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। तो इसलिए दोस्तों कई लोगों के जो है डेट ऑफ बर्थ गलत अपडेट हुई है और उसकी वजह से जब तक वो बैंक में थे, बैंक के सिस्टम के अकॉर्डिंग वो एडिशनल पेंशन के एलिजिबल थे। और हम बात कर रहे हैं दोस्तों एडिशनल पेंशन जो कि आपको 80 ईयर्स में मिलती है और उसमें आपको 20 परसेंट का बेनिफिट मिल रहा था। लेकिन वो जैसे ही दोस्तों स्पर्श में आए, क्योंकि उनका डेट ऑफ बर्थ जो है गलत अपडेट हो गया, तो उनका दोस्तों एडिशनल पेंशन मिलना बंद हो गया है। और इसका भी सेम इलाज है दोस्तों, आपने स्पर्श के माध्यम से भी ग्रीवेंस का एक प्रोविज़न है, अगर आप लॉगिन करते हैं वहाँ से आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। इस टाइम पे दोस्तों सीपी ग्राम है, सीपी ग्राम में जाके अपना आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं और वहाँ पे आप बता सकते हैं कि आपको जो है बैंक से जो है आपको एडिशनल पेंशन मिल रहा था, लेकिन जब आपका स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है तब से मिलना बंद हो गया। और दोस्तों ऐसे बहुत सारे नहीं है, लेकिन अगर 10% भी है, 5% भी है दोस्तों, तो पेंशन अगर पेंशनर्स के घर में नहीं आती तो बहुत मुश्किल होता है। तो इसलिए दोस्तों टाइमली आपका एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, और जहाँ पे पेंशनर्स के लिए जो है पार्लियामेंट्री कमेटी ने जो है आज से बहुत टाइम पहले, यानी कि एक साल पहले जो है पेंशन की जो बढ़ोतरी है जो आज की डेट में 80 साल में होती है, उसको दोस्तों पैंसठ साल से शुरू करने की बात की गई थी कि जो पेंशन की बढ़ोतरी है उसको पैंसठ साल से शुरू कर दें, क्योंकि जो नंबर ऑफ़ पेंशनर्स हैं जो इसका बेनिफिट ले सकते हैं वो 65 टू 75 के ही रेंज में है। जब हम बात करते हैं 80 90 जहाँ पे एडिशनल पेंशन बढ़ रही है, लेकिन उसमें जो है नंबर ऑफ़ पेंशनर्स जो कि इसको ले सकते हैं और जिनको इसका लाभ प्राप्त हो रहा है वो कम है। इसलिए दोस्तों जो है पार्लियामेंट्री कमेटी ने कहा था कि पैंसठ साल की उम्र से पाँच परसेंट, सत्तर साल की उम्र में दस परसेंट, पचहत्तर साल की उम्र में जो है पंद्रह परसेंट। तो दोस्तों ये पार्लियामेंट्री कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था, ये कोई केंद्रीय कर्मचारी संगठन या पेंशनर्स का संगठन ने नहीं भेजा गया था। दोस्तों इस पर कई बार लेटर लिखे गए, एक बार फिर से लेटर जारी किया गया है और ये कहीं ना कहीं दोस्तों फाइनेंस डिपार्टमेंट में जाके अटका हुआ है। जब तक फाइनेंस डिपार्टमेंट उसको क्लियर नहीं करती तब तक ये इम्प्लीमेंट नहीं होगा। लेकिन जो केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर्स के संगठन है वो कॉन्टीन्यूसली जो है इसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए जो है पूरी कोशिश करें, लेकिन अभी तक इस पर कुछ ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं आई हुई है, इसीलिए दोस्तों हम इसको कंफर्म नहीं कह सकते। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो काम चल रहा है और उसके बारे में बात कर रहे हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिस पर हो गया है। अब जैसे कि बात करेंगे महंगाई भत्ते को लेकर, तो महंगाई भत्ते को लेकर कल CGDA ने जो है क्लियर कट अपना इंस्ट्रक्शंस दे दिया है CGDA ने क्लियर कर दिया है कि महंगाई भत्ते पर अब कोई नया ऑर्डर नहीं आएगा। 12 मार्च को ऑलरेडी दोस्तों महंगाई भत्ते पर ऑर्डर आ चुका था और उसके बेस पे महंगाई भत्ता चार परसेंट जो है उसकी मंजूरी मिल चुकी है। महंगाई भत्ता आपको जो है मिल जाना चाहिए। और हम ये बात कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि अभी भी जो है जो स्पर्श पेंशनर्स हैं उनको महंगाई भत्ता उनके खाते में नहीं आया है। यहाँ तक कि मार्च की भी उनकी पेंशन जो है छियालीस परसेंट डी ए के डी आर के साथ जो है क्रेडिट हुई है। तो दोस्तों सी जी डी ए का एक बड़ा ऑर्डर है और उन्होंने क्लियर कट कहा है कि इसको जल्द से जल्द जो है इसको इसका भुगतान किया जाए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो है स्पर्श से अब जल्द ही आपका जो है भुगतान होगा और जो महंगाई भत्ते का जो अभी एक तरीके से जो है कन्फ्यूज़न बना हुआ था कि किस तरीके से इम्प्लीमेंट होने वाला है, वो अब जल्दी आपके खाते में इम्प्लीमेंट हो जाएगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की और नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आपका MACP का। और जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि अब स्पर्श ने अप्रैल महीने में बहुत सारे जो पेंडिंग केसेस चल रहे थे और जो कि आपका वन रैंक वन पेंशन का भी था, जिसमें वन रैंक वन पेंशन की लोगों की चौथी किश्त अभी तक नहीं मिली है, वो सीपी ग्राम के थ्रू काफ़ी चीज़ें पेंडिंग चल रही थी। अब अब इसमें तेज़ी आई है और बहुत सारे जो पुराने केसेस हैं जिसमें कि MACP का एरियर हो गया, O R O P two का जो तीसरी किश्त है जो कि काफ़ी टाइम से नहीं मिली थी, अब उसकी प्रोसेसिंग शुरू हो गई है और कई पेंशनर्स ने कंफर्म किया है कि सीपी ग्राम में जो है उनका ग्रीवेंस डालने के बाद से स्पर्श ने जो है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट की डिमांड की थी और वो नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट जमा करने के बाद हफ्ते दस दिन के अंदर अंदर जो है उनका जो पूरा का पूरा पेमेंट उनके खाते में क्रेडिट हो गया था। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जो सीपी ग्राम के थ्रू जो आपके पुराने जितने भी एरियर्स हैं उसका भुगतान हो रहा है। और अब जो है सीपी ग्राम में जो थर्टी डेज़ का टाइम था, कहीं ना कहीं रक्षा मंत्रालय की तरफ से जब इंटरवीन किया गया कि जो पेंशनर्स की समस्या है वो टाइमली इसको रिजॉल्व किया जाना चाहिए, तो दोस्तों अब जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आ गई है और इस महीने सीपी ग्राम एक्टिवली जो है जितने भी पुराने केसेज है उसको जो है रिजॉल्व कर रहा है। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट पेंशनर्स के लिए, जहाँ पे पेंशनर्स की जो एडिशनल पेंशन को लेकर जो है बड़ी खबर है। साथ ही साथ दोस्तों कई लोगों की जो पेंशन जो कि स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद से जिसमें कि जो है रोक लगा दी गई, चाहे एडिशनल पेंशन हो चाहे लाइफ सर्टिफिकेट ना जमा कराने की वजह से पेंशन हो, दोस्तों आप इसके लिए जो है सीपी ग्राम के थ्रू जो है अपना कंप्लेंट दायर कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.